rajkapoor और nargis के रिश्ते से हर कोई वाकिफ है, लेकिन कैसे इनका रिश्ता टूटा, कहाँ से इनके रिश्ते की अंत की शुरुआत हुई और इनकी कहानी में इनके भाई का कौन सा किरदार था, ये जानने के लिए इनकी कहानी की शुरुआत जहाँ से हुई थी, किन हालातों में हुई थी, ये जानना बेहद ज़रूरी है। तो जब nargis की हो रही है बात तो उनकी माँ के बारे में जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपको ये सारी कहानी समझने में आसानी होगी। तो फटाफट जान लेते हैं उनकी माँ जद्दन बाई के बारे में। जद्दन बाई सिंगर थी, एक्ट्रेस थी, डांसर थी, एक संगीतकार थी और फिल्म मेकर भी थी। जद्दन बाई की पहली शादी गुजराती बिजनेसमैन जत्तू भाई खत्री से हुई थी, जो शादी के वक्त मुस्लिम बन गए थे और इस शादी से उनको बेटा पैदा हुआ अख्तर हुसैन। जद्दन बाई की दूसरी शादी हारमोनियम मास्टर उस्ताद इरशाद बीर खान से हुई। इस शादी से उनको एक बेटा पैदा हुआ अनवर हुसैन, जो बहुत ही मशहूर एक्टर थे। जद्दन बाई की और तीसरी शादी एक दौलतमंद पंजाबी से हुई, जिनका नाम था मोहन चंद उत्तम चंद त्यागी, जिन्हें सब प्यार से मोहन बाबू भी कहते थे। मोहन बाबू मुस्लिम बन गए थे, नाम रखा अब्दुल राशिद। इस शादी से उनको एक बेटी पैदा हुई, उसका नाम था फातिमा राशिद। बड़ी होकर इस लड़की को सब nargis के नाम से जानने लगे। 1 जून उन्नीस सौ उनतीस को nargis का जन्म कोलकाता में हुआ। nargis की पहली फिल्म थी तलाश हक, जो उनकी मां ने ही बनाई थी और आगे चलकर nargis ने अपनी मां के साथ 3 फिल्मों में काम किया। इन फिल्मों के अलावा भी nargis ने एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट फिल्मों में काम किया। जद्दन बाई की वजह से फिल्मी लोगों का उनके घर पर आना जाना था। तो 1943 में महबूब खान एक फिल्म बना रहे थे। इस फिल्म में मोतीलाल के साथ 14 साल की उम्र में nargis को as a main lead heroine launch कर दिया गया। इसके बाद as a lead heroine nargis ने कुछ फिल्मों में और काम किया। इसके बाद में rajkapoor की एंट्री होती है nargis की जिंदगी में। तब rajkapoor as a producer director उनकी पहली ही फिल्म बना रहे थे। अपनी फिल्म की शूटिंग के लिए उन्हें एक स्टूडियो की जरूरत थी। तो जैसे ही उन्हें पता चला कि जद्दन बाई फेमस स्टूडियो में अपनी फिल्म की शूटिंग कर रही है, जद्दन बाई से जानकारी लेने के लिए rajkapoor उनसे मिलने पहुंच गए, लेकिन उन्हें जद्दन बाई वहां नहीं मिली। rajkapoor उन्हें मिलने के लिए उनके घर पर पहुंच गए और ये बात बहुत फेमस है, आप भी जानते होंगे कि दरवाज़ा nargis ने खोला था। nargis पकोड़े बना रही थी, दरवाज़ा खोलते वक्त बेसन का आटा उनके बालों को लग गया और ये पल rajkapoor के दिलो दिमाग में एक तस्वीर की तरह छप गया। इसलिए बाद में उन्नीस में जब बॉबी फ़िल्म rajkapoor साहब ने बनाई तो उस फ़िल्म में इस चित्र को हूबहू उन्होंने उतार दिया। अब जद्दन बाई उनको घर पर भी नहीं मिली थी, लेकिन rajkapoor के मन में nargis का चेहरा बैठ गया था। तभी rajkapoor ने अपने राइटर इंदर राज आनंद से कहा कि nargis के लिए भी कोई रोल अपनी फ़िल्म में लिखो। इस तरह 1948 की आग फ़िल्म rajkapoor और nargis की पहली फ़िल्म साबित हुई। फिर अगली फ़िल्म महबूब खान की अंदाज और अगली फ़िल्म rajkapoor साहब की बरसात। इन फ़िल्मों ने nargis को स्टार बना दिया। कहते हैं कि बरसात की शूटिंग के वक्त जब rajkapoor साहब को पैसों की कुछ कमी पड़ी, तब nargis ने अपनी सोने की चूड़ियां बेच दी और कुछ फ़िल्में जो उन्होंने साइन की थी वो पैसे rajkapoor को दिए, उनकी मदद की। अब बरसात की शूटिंग के वक्त ही nargis की मां जद्दन बाई की मौत हो चुकी थी, तो ऐसे दुख की इस घड़ी में nargis ने rajkapoor का सहारा लिया। अब nargis rajkapoor के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताने लगी। इतना ही नहीं, वो हर निर्माता को कहती थी कि उनके साथ सामने हीरो होंगे तो rajkapoor ही होंगे। अब यहाँ इस कहानी में एंट्री होती है उनके भाई अख्तर हुसैन की। दरअसल nargis का सारा काम उनके भाई अख्तर हुसैन ही देखते थे। अब यहाँ बात ऐसी थी कि nargis की कमाई से ही उनका घर चलता था। अब rajkapoor की तरफ nargis का झुकाव होने का मतलब ये हो रहा था कि nargis की सारी कमाई rajkapoor ले सकते हैं। अपने बड़े भाई अख्तर थे कि nargis को समझाते थे कि आप rajkapoor से दूर रहे। nargis ने अपने बड़े भाई की बात नहीं मानी। वो यहाँ ही नहीं रुकी, उन्होंने इन सब बातों से छुटकारा पाने के लिए अपना खुद का अलग मकान खरीद लिया। इसका सीधे-सीधे मतलब ये था कि अब उन पर उनके बड़े भाई अख्तर हुसैन का कोई अधिकार नहीं था। और आखिरी बात, nargis ने अपने भाई से ये कह दी थी कि वो rajkapoor से शादी करना चाहती है। ऐसे में nargis फ़िल्मों में काम भी करते जा रही थी, लेकिन अपनी अदाकारी का जादू दर्शकों के दिलो दिमाग पर नहीं कर पा रही थी। हाँ, लेकिन जिस भी फ़िल्म में वो rajkapoor साहब के साथ होती थी तो उनकी अदाकारी में एक अलग ही निखार आ जाता था। उन्नीस सौ तिरपन के बाद nargis ने ये फैसला ले लिया कि आर के स्टूडियोज के बाहर rajkapoor के साथ के अलावा वो किसी भी फ़िल्म में काम नहीं करेगी। अब ये फैसला बाकी निर्माताओं को और साथ ही साथ उनके भाई अख्तर को पसंद नहीं आया, लेकिन nargis को इन सब बातों की कोई परवाह नहीं थी। उन्हें किसी की परवाह नहीं थी, उन्हें सिर्फ और सिर्फ rajkapoor ही चाहिए थे। फिर अगले ही साल उन्नीस सौ चौवन में प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने मास्को फिल्म फेस्टिवल के लिए भारत से चौदह लोग भेजे। उनमें बलराज साहनी, निरूपा राय, देवानंद साहब, rajkapoor और nargis भी शामिल थी। लेकिन nargis ने इस फेस्टिवल के दौरान ये महसूस किया कि रशिया में जितना अच्छे से स्वागत rajkapoor का हो रहा है, उतना उनका नहीं हो रहा, उतनी इज्जत अफजाई उनको नहीं मिल रही थी। वहाँ पर बहुत ही जगहों पर उनको rajkapoor की पत्नी कृष्णा समझा गया। अब इस बात से nargis के स्वाभिमान को बहुत ही चोट पहुंची। यही से असल में शुरुआत हुई थी इनके अंत की। अब nargis अपने इस रिश्ते को किसी मुकाम पे पहुंचाना चाहती थी। वो rajkapoor से शादी करना चाहती थी। इसका हल ढूंढने के लिए वो बॉम्बे स्टेट के चीफ मिनिस्टर मोरारजी देसाई साहब के पास पहुंच गई और उन्होंने सीधे उनसे सवाल कर लिया कि ऐसा कोई रास्ता है क्या कि शादीशुदा इंसान से हम दोबारा शादी कर सके। इसके बदले में मोरारजी देसाई साहब ने उन्हें डांटा और कहा कि ऐसा सोचना भी छोड़ दिए। ये वही वक्त था जब उनकी फिल्म रिलीज हुई थी श्री 420। अब ये फिल्म बहुत ही ज़्यादा सुपर डुपर हिट साबित रही, लेकिन इस फिल्म में उनका रोल छोटा था। nargis का किरदार इस फिल्म में ज़्यादा लंबा नहीं था और तो और उस किरदार में कोई ग्लैमर नहीं था, एक साधारण सी लड़की का वो किरदार था। अब वो वक्त आ गया था जब भड़काने वालों को चांस था और उन्होंने भरपूर फायदा उठाया इस बात का और nargis को एहसास दिलाया कि तुमने बाहरी प्रोड्यूसरों, निर्माताओं के साथ काम ना करने का फैसला लेकर बहुत बड़ी गलती की है। ऐसे में जाहिर सी बात थी कि nargis को ये महसूस होना ही था कि उन्होंने ऐसा फैसला लेकर बहुत बड़ी गलती कर दी है, क्योंकि उन्हें ये भी समझ में आ गया कि करियर के साथ-साथ पर्सनल लाइफ भी खराब हो रही है। rajkapoor के साथ देखे हुए शादी के सपने टूटते नजर आ रहे थे। ये बात अब उनको असंभव नजर आने लगी थी। लेकिन तभी उनकी फिल्म रिलीज हो गई चोरी चोरी और ये फिल्म भी सुपर डुपर हिट हो गई। साथ ही साथ nargis का किरदार nargis को इस फिल्म में पसंद भी आया। तभी आगे चल के और एक फिल्म रिलीज हुई जागते रहो। ये फिल्म में nargis भी नजर आई, लेकिन ये वो फिल्म साबित हुई जिस फिल्म में nargis और rajkapoor साहब आखिरी बार फिल्म में नजर आए। इसके बाद इन दोनों ने कभी साथ में काम नहीं किया। अब nargis आगे बढ़ना चाहती थी, जिसके लिए उनको rajkapoor को छोड़ना बेहद ज़रूरी था और वो अब ऐसा कर भी चुकी थी। nargis आर के स्टूडियोज बैनर के अलावा बाहर की फिल्में करने के लिए पूरी तरह से तैयार थी। और फिर एक बार वो करिश्मा हुआ महबूब खान ने किया, nargis को फिर से वो रोल दिया मदर इंडिया। अब इस फिल्म का हमारे सिनेमा में क्या स्थान है आप अच्छे से जानते हैं। इसी फिल्म की शूटिंग के दौरान आग लगी। आग में घिरी nargis को sunildutt ने अपने जान पर खेल के बचाया। वो इस फिल्म में nargis के छोटे बेटे का किरदार निभा रहे थे। sunildutt एक्टर थे, उनके चेहरे को भी इसका नुकसान हो सकता था, लेकिन उन्होंने परवाह नहीं की। उन्होंने nargis को अहमियत दी। तब nargis को पता चल गया कि कोई ऐसा इंसान है जो अपने से ज़्यादा किसी और के बारे में सोच सकता है। इसका मतलब ये था कि आग का असर दोनों जगह बराबर हुआ था। अब इलाज के दौरान दोनों इतने करीब आ गए कि दोनों ने शादी ही करने का फैसला कर लिया। उन्नीस सौ सत्तावन में परदेसी की फिल्म की शूटिंग करके लौटते वक्त nargis बर्लिन में रुक गई, जहां पर अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल हो रहा था और rajkapoor भी वहां आए हुए थे। 6 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को उन दोनों की मुलाकात हुई और इसी मुलाकात में nargis ने rajkapoor से कह दिया कि अब वो आगे बढ़ चुकी है। तभी एयरपोर्ट पर rajkapoor ने nargis को अपनी भीगी आंखों से उनकी आने वाली जिंदगी को शुभकामनाएं दी। फिर nargis ने एक चिट्ठी में इस मुलाकात का जिक्र किया और वो चिट्ठी sunildutt को भेज दी। ये वो वक्त था जब मदर इंडिया तहलका मचा रही थी। मदर इंडिया फिल्म से nargis को बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्म फेयर का पुरस्कार भी मिला और ऐसा लगा मानो इसी फिल्म के लिए nargis का जन्म हुआ हो। 11 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को nargis और sunildutt ने शादी कर ली। फिर एक बार पार्टी में nargis और कृष्णा rajkapoor के साथ आमने-सामने थी। nargis ने rajkapoor की पत्नी कृष्णा से माफी मांगी। कृष्णा जी ने उन्हें बीच में ही टोक दिया और कहा कि उस समय को हम दोनों को भूल जाना चाहिए। दोस्तों, nargis पहली भारतीय ऐसी अभिनेत्री रही है जिनको पद्मश्री से नवाजा गया। ये पुरस्कार उन्हें उन्नीस सौ अट्ठावन में मिला था। अब nargis का आखिरी संघर्ष बाकी था। पता चला कि उन्हें कैंसर है। 3 मई उन्नीस सौ इक्यासी को वो हम सबको अलविदा कह गई। उन्हें अपने बेटे संजय दत्त को सिल्वर स्क्रीन पर देखने का बहुत ही अरमान था। 7 मई को संजय दत्त की पहली फिल्म रॉकी फिल्म का प्रीमियर भी था। nargis की कुर्सी को खाली रखा गया था। nargis हमारे बीच में नहीं रही, लेकिन उनका काम अमर है। nargis हमारे बीच में अमर है, उनका नाम अमर है।